Hello everyone, तो आज ना वीडियो लेक्चान नी अंदर आपने दिप्लोमा सिविल एंजिनेरिंग ना पाच्मा समेस्टर नी अंदर आउतो सब्जेक्ट एलेके अद्वांस कंस्ट्रक्शन टेक्नोलोजी आज सब्जेक्ट ना जिती उना सिलेबस अनुशार नो एक उनिट याट मिज के equipment for the construction आ equipment for the construction नी अन्दर आउता बेर equipment, याटलायके equipment for the pall driving and equipment for the bitunomus road बने equipment शूपर आज ना वीडियो लेक्चान मा आपने discussion करवाना छिए आजना वीडियो लेक चन्ना मुख्य टोपिक्स मी वाद करिये अत्वा तो ए पॉइंट्स मी वाद करिये कि जहे आ पाल ड्रेविंग एक्विपमेंट कि बित्यु नमस रोड माटे ना एक्विपमेंट समझवा माटे जरूरी चा तो एनी अंदर आपने त्रण टोपिक्स वोपर वाध कर शू अमा पेलू चे वाटिस पाल ड्रेविंग एकले के पाल ड्रेविंग के ने के वा मावे चै इमेठट सूँचे इप्रोसेस सूँचे ते पना आफ्टर डिफ्रेंट मेठ़स ओप पाल ड्रेविंग एकले के पाल ड्राइविंग नी अलग अलग मेथडस हो जी आवे अवे छे ए समच्छू अनो त्यार पचि डिफरेंट इक्विपमेंट यूस्ट फोर बिट्यूनमस रोड बिट्यूनमस रोड एकले के जने आपडे डामर नो रोड कहिये चिये असफाल्ट रोड पन के वामा आवे छे रोड कंस्ट्रक्शन करवा माटे जी इक्विपमेंट्स यूस्ट थाई चे एनू पच्छी लास्ट टोपिक माँ आपने चर्चा करशून तो सवप्रत्यम जूए तो तो कि ओट इस पाल ड्राइविंग एडल पाल ड्राइविंग के टाइप ओफ फाउंडेशन इन वीच लोड अब दे स्ट्रक्शर इस ट्रांसपर इन्टु दे लोवर लेवल अब दे सोल्ड बै मेंस ओप वर्टिकल मेंबर नौन अजर पाल्ट अवा यह तमने जे फोटो माँ देखाई छे ए रेक्टेंग्यूलर सेप्टी कोंक्रिट प पेली छे जहने जमीर नी अंदर उंडियस उधी बेसाडवा मा आवे छे आना पाल्स नू मुख्यकारी अशू ओई छे कि एवी जग्या फाउंडेशन वर्क मा उप्योग मा आवू अथवा तो फाउंडेशन वर्क मा वप्रावू कि जे यहां जे सोल छे एनी जे लोड ब अडिया फाउंडेशन एड़ोप्ट करवा मा आवत हुई छे राइट जो एमा जागल वाद करिये तो कि अलग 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 प्रकाणी पायल छे एक अंस्ट्रक्शन मा उप्योग मा आवत हुई छे क्या प्रकाणी तो कि आजे पायल छे एनो का तो शेप ना आधर है विजेट अमने अंदर वाद करिये तो एनो उप्योग सुन चे पर्टिकिलर एना अधर है अलग अलग प्रकार पड़ता हुई छे जो मेटरियल नी वाद करिये तो सच्चा पायल्स आर मेट बाई टिंबर लाकडा नी बने ली ओई छे मेटल जनरल कैसेस नी अंदर स्टें ओफड़ता नी बनी सके छे आ임ने अफजो फोटो मा जो वरतले मेटल पाइल बनी सके छे तो फंक्षोन ना आदर गशे जो फंक्षन ना आदर पाल एंप्योग बिद्धी ना वाद बपाल है अधर कातव वर्टिकल पाइल सब्सें राटिकशन पाल होई शे नियों कातेू एना आधारे का तो पाल छे वर्टिकल डेरेक्शन मा जमेन नी अंदर इंसर्ट करवामा आउसे, अथो आतो इंक्लाइन डेरेक्शन मा जमेन नी अंदर शूं करवामा आउसे, इंसर्ट करवामा आउसे. हवे बात करिए कि the operation of inserting a pile into the ground is known as a pile driving तेट मिन्स के आजे pile छे एना चमिन नी अंदर जे नाखवानी प्रक्रिया चे एना सुन के वा माँ आवे छे pile driving के वा माँ आवे छे सिंपल इटम नी अंदर बात करिए तो pile driving कई रित करवा माँ आवे तो के जमिन नी अंदर जे पाल छे एना बेसाडवा माँ आवसे के नी मद दत्ती हेमर नी मद दत्ती majority cases माँ हेमर्स नो उप्योग थोतो होई छे पड़ अमुक alternative methods पन अवेलेबल छे के जे according to job location and according to the pile नुकंस्ट्रक्शन के होँ छे अथवा तो pile क्या प्रकार नी बनेली छे एना अधर बीजी metals पन एड़ोट करवा माँ आवती होई छे पड़ इन जनरल केस नी अंदर जो वाद करिये तो pile driving छे हेमर नी मद दत्ती थतु होई छे एनो जो simple principle नी वाद करिये तो दिवाल नी अंदर आपड़े कोई लोखन नी खिली खलवा माटे पाल ने अथवात अश्वरी दिवाल ने 90 डिग्रिये खिली राखी अन तियार पची हेमर ने अनि उपठब कार्या जेने कार्या जे खिली छे येना जे टोपेज छे ये जे धारदा रेच छे त्यां थी धिवाल नी अंदर गुसी जाषे शेम प्रोसेस चे शेम वश्तु जे पाल राविंग मा पने अथ प्रिंसिपल यूसत था से पाइल ने वर्टिकल डिरेक्शन मा थो इंकलाइन डिरेक्शन मा सेट करवा मा आउसे तेर पची हेवी हेमर नी मदद थी अने उपर थी पटकडवा मा आउसे तो शोक आपवा मा आउसे जिने काने जमिन नी अंदर बेस्ती जासे इक्विपमेंट युज टू लिफ्ट दो हेमर यतला कि जा हेमर छे नानो मोटो तो होतो नाथी हैंड हेमर तो हसे नहीं आज पाइल ड्राइविंग हेंदर जी हेमर युज थाई छे एनना वजन नी जो वात करिये तो 500 kg लई ने लगबग लगबग 10,000 kg सुधी ना वजन ना होई छे तो तमें आथी आथो तो manuel लिफ्ट करी सक्सो नाई एना माटे तमारे कोईपन प्रकारिना मसीन आथो इंस्ट्रूमेंट्स नो युप्योक कर वो पड़से तो आज ये मसीन आथो इंस्ट्रूमेंट गे जह पेला हेमर ने लिफ्ट कर से एक उच्चा इसुधी लई जास अन्य तियार पची यहने ग्रेविटी नी मदत्ती आथवा तो बिजा कोई पण मेकेनिजम नी मदत्ती पाइल नो जे हेड छे एटले के पाइल नो उपर नो भाग छे यहनी उपर पच्छाड छे आथवा तो शोक आप छे तो आज आप्रकान नो जे एक्विपमेंट छे के नो जे हेमर ना लिफ्टिंग माटे और performance करवा माटे वा पर वामा आवे छेने सू के वामा आवे पाइल ड्राइवर के वामा आवे चे र्याट अवे जो आगड बात करिये, कि पाइल ड्राइविंग नी मेथड छे, अलग अलग प्रकानी मेथड अवेलेबाई छे, तो कई मेथड कई जग्या बेस्ट शूटेबल रेस है, यहनों सिलेक्शन करुव हुए तो, तो कि पोइंट्स टू बी कंसीडर फोर दो सिलेक्शन आप पाइल ड्राइविंग मेथड्स, यहनों कि पोइंट्स कंसीडर करवाम आवे छे, कि यहरे कोई पर्टिक्यूलर प्रकार नी पाइल ने, कोई पर्टिक्यूलर जोब लोकेशन, अथवा तो पर्टिक्यूलर साइट, अथवा तो पर्टिक्यूलर जमीन नी लेयर मा, यहरे अथो जा सेुपरे लाइयर होे खर्षावर ब्लेक पोटन खर्षाय। एटला के सक्क्योई त्यां सुधी construction work ओछु धवु एक main priority होई छे एटला माटेज सक्क्योई त्यां सुधी एवा equipment पसंद करवा माँ आवे के जनो cost ओछ होई, that means के equipment economical होई त्यार पची availability of fluid pressures गणी वकट जया hammers चे याने drive करवा माटे जे hammer driver छे अथो पाल driver जेने आपड़े कहिए इकणी वकट hydraulic pressures नो उप्योग करता होई छे अथो अथो pneumatic pressure नो उप्योग करता होई छे तो hydraulic pressure अथो pneumatic pressure hydraulics ने अंदर liquid oil नो यूस था से जे नुमेटिक ने अंदर compressed air और steam नो यूस था से अना बनने fluid नी केटेगरी मा आवा छे तो एवी जग्या के जिया आ प्रकार ना hammers नो उप्रेट करवा माटे पुरता प्रमाण मा pressure available थाई जातू होई तो एपन criteria सिलक करवा मा आउतो होई छे सिलक संदर्मियन बट आ जे criteria चे एटलो बदो इफ्यक करतो नथी बिकोज मोडन जे hammers आवा छे जे pneumatically अथवा तो hydraulically actuate थाता होई आप बद्धा प्रकार ना hammers जे आवे छे पोताना self-actuation motor अथवा तो पोताना self-propelled mechanism साथे आवता होई छे जेने काने ना अलग थी power आपवानी जरूर पड़ती ना थी तेन आपतर material of the pile एक खास महत्वनों थे जाई चे बिकोज फोर एग्जांपल आपने एक वात करिये के फोर एग्जांपल जे पाईल चे टिम्बर नी बने ली चे तिम्बर पाईल नी एक खासियत चे के ए वधारे सोक अब्सोर्प करी सक्षे नई आणि यहनी सामे जे सोयल चे एक खाट्वन चे रातवा तो हाड रोक नी मेथड़ हाड रोक ही सोयल चे अवहनी उपर तमे आँ हेमर नो उप्योक कर सो तो पाईल अंदर जवानी बढ़ले जमीनी सर्फेस नी उपर ज पाईल तूटी जासे तो एवासमे खास दियान डाख्वा पड़े किया प्रकार नो मटरियल चे पाईल नो अनि यह जे मटरियल चे पाईल नो यह जे हमर ना सोक छे न एब्जोर्ब करी सक्षे के नई यह आधर अपन सिलक्षन थतू होई चे तेन आफ्टो लेंथ अब दो पाईल अमोग मटरि लोग में आवी सक्षे नहीं तो एवा कैसेस मा लेंथ अन देमेंशन पन ओर वात करिये तो डेमेंशन अब दो पाईल पन कंसिडर करवा मा आउता होई चे अन देन आफ्टो ग्राउंड वोटर लेवल ग्राउंड वोटर लेवल अटला माटे का सपोज के पाल जे जमेन न निक समता चे ये ना करता वधारा पाणी जमेन नी अंदर चे तो थसेस मा अवा कैसेस मा कि जयारे तम्हें पाईल ने जमेन नी अंदर ब्यासाड सो एवा समय जे माटी नी अंदर रहलू पाणी चे ए पाल आजूनी जग्याव माती बार नी कर से तो एवा कैसेस मा कोई special treatment इक्विपमेंट नो उप्योग करवा परतो होई छे, अथवा तो special equipment अथवा तो method नो उप्योग करवा परतो होई छे, तो आपन factors छे, ये pile driving नी method selection करवा मा अती महत्वनु बनी जातो होई छे, रैट, त्यार पछी वाद करिये के अलग-अलग प्रकार नी methods के जे pile driving माटे use कर करवा मा आवा छे, तो इन जनरल चार प्रकार नी methods छे, अथो तो चार method छे, कि जे pile driving घरम यान उप्योग मा लेवा मा आवती होई छे, येमा पेलू छे hammer driving, येटले के simple term नी अंदर के येटो हथोडा थी drive करू, एक motor weighted हथोडा ना सेपनो एक weight होई छे, hammer ना सेपनो एक heavy weight ह छे, येने lift करी अने पच्छी अमो कुच आई थी नीचे transfer करी ने, pile driving करवा मा आवती होई छे, तेन आप्टर, vibratory pile drivers, येटले के vibration नो उप्योग करी ने पाल ने जमेन अंदर बेसारता होई छे, तेन आप्टर, water jetting and hammering, high pressure water flow, अथो अथो high pressurized water jet नो उप्योग करवा मा आ अने आप्टर, partial eggering method, अगर नो उप्योग करवा मा आवे छे, पावर अगर नो उप्योग करवा मा आवे छे, जेने कारने पेला pile माटे नी जग्या जमेन नी अंदर करवा मा आवती होई छे, तो आजे चारे-चार method छे, हावे आपने वारा फरती वारा आगर सम्माझी है, तो मा सवप्रतम आवे छे, हेमर ड्राइविंग, हेमर ड्राइविंग सुन छे, तो कि इन दो हेमर ड्राइविंग method, इट यूजड हेवी हेमर, and dropped on the pile head by means of different arrangement, एट लेके के नो यूजग करवा मा आवे, कि अमुक उच्चा ये जे हेमर छे, येने पाल नी उपर ड्रोप, अतले के फ्यक्वा मा आवे, चेने कारणे सुन थाशे, ग्रेविटी नी मद थी, अन्ये जे हेमर नो पोता नो सेल्फ वेच चे, येने कारणे हेमर स्पीड थी, pile उपर स्ट्राइक थाशे, तेने कारणे सुन थाशे, कि pile जी जमिन नी अंदर बेस्ती जाशे, पड़ा ये अन्ये केपेसिटी अने हेमर ड्राइविंग ज जाशे, हमर ड्रायविंग मैथड़ ना जो अमुकमुकं कम्पोनेत नि अथवा तो जी इक्विक्मेंट्स्टी नी वाद करिंएके जे हमर ड्राइविंग मेथड नी अंदर वापर वामा आवे छे, तेमा पेलू जे जपँ पीनिन शोपी होता है आटे कोई measuring instrument अत्व तो तो यंगल measuring instrument यूस कई रहा अवाजय miscellaneous equipment छे अवाजय equipment छे यहने कई के टेगरी मा हाऊ से miscellaneous equipment मा राइट तो हवे वारा परती वारा दरेक equipment नी आपड़े चर्चा करिया आगड़ सवती पेलू आवे चे pile frame और pile driving rig अवा है तम्हें फिगर मा जो होई रही ते अलग अलग प्रकार नी चार रीग देखाड़े ली छे पेलू सुँँँचे standard still pile frame त्यार पची बिजू सुँँँचे pile frame with switching lits त्यार पची त्रिजू सुँँचे standard pile frame और चोथू सुँँचे pile frame for a fixed better अवा चारे-चार रीग नी एक common खासी अच्छे तम्हें जोस होतो कि चारे-चार रीग मा एक उँचु still नू बनेलू platform छे जहनी पुल्ली लगाडेली अथवा तो विंचीस लगाडेला हाँचे अने इनी नीचे नी बाजुए लीड्स नी मदती लीड्स अटलेके एक गाइड वेन जहे हेमर ने वर्टिकली अपवड और डाउनवर डाइरेक्शन में गाइड करे छे मोमेंट माटे तो यह अटेच करेला हाँचे आने त्रणे त्रणे नी कोमन खासी हती ही छे के कातो आप फिक्स्ट होसे अथवा तो आप कईपन ट्रेक्टर वोपर माउंट करेला हासे मेजोरिटी क्यासेस माँ हेवी जे हेमर्स होई छे, एक क्रावलर माउंटेग ट्रेक्टर्स उपर होई छे, बिकोज क्रावलर जे छे, एक टोटल जे आख्याक एक्विपमेंट नो वेग छे ना मोटा हरिया माँ स्प्रेड करी देशे, छेने कारणे आप्रकार ना जग्या आए, के जहां होलिंग रोड छे, एनी जहे सर्फेस छे, पोच ही जह, माटी एटली बधी फर्म न थी, तो एवा कैसेस माँ इजीली थाई जाए, राइट, अवे जो पाल फ्रेम ने अंदर आगर वाच करियो तो, तो का पाल ड्राइवर विथ अ क्रावलर देड क्रेन रिख छे, आनी अंदर यूस थाती हुए छे, घेन आफटर, के दह हमर इस गाइड बिट्विन दे टू प्रेलर स्टील चनल नो नो नहीं अजा लिट्च, आपड़े कीदू हैं, के जे लिट्च छे, असुँँँ करशे, प्रेललर लिट्च अशे, अने नो एनी वर्टिकालिटी चेक करवी अथवा तो सर्फेस थी एक्जेट 90 डिग्री ए अथवा तो परफेक्ट ट्रू वर्टिकल डियरेक्शन मा लीट्स ने राखवा हाँ, हमु केसेस ने अंदर जो पाल ने इंकलाइन एंगले इंसर्ट करवानी होई तो पर्टिकुलर एंगले लीट्स ने सेट करवानू काम कोण करतु होई छे क्रेन ना चे स्टे होई छे, क्रेन विथा स्टे, यह करता होई छे इस ट्रेय रुज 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 भी अज़स्टे सो दे लीड कें बी एल्टिकल पोजिशन मेकी दुं पर्मिट दर्विब दर्विफ वर्टिकल पाल्स ने राखविग माटे हा अमुक पाल्स चे इंकलाइन फोम ने अंदर वोई छे तो एना माटे पन, incline pile ने पन drive करवा माटे, आपरकानी leads चे वापर वामा आउती होई छे, राइट? त्यार पची वाद करिया pile hammer, अबाँ pile hammer सुन छे, तो pile hammer is a main component which applies the axial force on the pile, so that pile drive inside the ground. अबाँ यह जो एक force ने specific वाद करे ली चे, आणि force क्यों छे, axial force चे, because जो pile नी vertical axis चे, एक्जेट, parallel, अथो एक्षिस साथे coincide थाई, एजरी ते, जो hammer चे एपलाई, force अपलाई करतो होई, इक्षिस ती eccentric नहीं होई, because जो hammer चे, hammer नी axis, अथो hammer नी जो moment नी direction चे, ते, आना pile नी axis, एबेवच्चे eccentricity होई, एबणी axis अथो एबणी axis अथो एबणी जो direction चे, एक बीजाती दूर होई, तो थासे शू, hammer नो पूरे-पूराँ force चे, पाईल उपर नहीं पड़े, और बिजी टम नी अंदर अथो तो बिजी साइड भी चारिये, तो hammer ने नुक्सान थावाना chances पन के बाद ही जाई छे, वधी जाई छे, एटला माटे एक खास दियान राखवा माँ आवे चे, during the hammering action, के पाल नी axis अने hammer नी axis of moment, that means के moment नी direction, एब बनने एक भी जानी अंदर को इंसाइड हो, एटले के बनने एक जोई, राइट, हवे अलग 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 प्रकाना hammer swapर व चूस करवा मा आवता होई छे, इमा चार प्रकाना hammer आवे चे, drop hammer, तेना आप्टर double acting hammer, steam अथवा ते pneumatic न उप्योग करता होई छे, तेना आप्टर single acting hammers, आना चोथू छे diesel hammers, हवा चार चार हमर नी आगड वात करिये आपड, तमा पेलू छे drop hammer, वाई तमा फिगर मा आडर नी मदथी fix करेलू छे जमीन उपर, जिने कारने आखे आखा hammer नो जे वजन छे, ए जमीन नी surface उपर equally distribute थी जे, अवा सूँँछे, आनू working सूँँद हाई छे, तो के drop hammer is raised by a winch, विंच नो कारिया सूँँछे, पावर winches होई छे, के जे lifting mechanism माटे वा परवा मा आवती ह छे, and allow to drop on the top of the pile under the gravity from a certain height, लाक hammer ने उचक से, त्यार पछी न्याथी drop कर दे से, लाक gravity नी मदथी हमू कुछ आए थी hammer छे, इनी चे पड़ से, हवे, आये तमें जे orange कलो नो पोर्जन देखाई छे, जे crane नी आगनी से लगाडे लो छे, लीट छे, जे hammer ने guide करवानू कारिय करतो हो से, हावे, driving action दर मियान सूंथा से, कि during the driving operation, a cape is fixed to the top of the pile, लाके जा पाईल छे, यहनू उपर नी surface आखे हाकी खुली नहीं हुए, यहनी उपरे cape लगाडेली हो से, metal नी बनेली, and the cushion is generally provided between the pile and the cap, लाके जा पाईल छे, अन्ने जी केप छेनी बाच्चे, spring cushion आत्वाथ hydraulic cushion provide करेलो होई छे, कि जिने कारणे, impact force जो ता मुख limit करता वधी जाई, तो इपाईल ने damage करी सके नहीं, राइट, क्यार पची बाची बाच करिये, हजी एक cushion प्रवाइट करेलो होई छे, तो कि another cushion known as a hammer cushion is placed on the pile cap on which hammer caused the impact, यहनी जे पाईल केप छे, यहनी उपर नो पन एक cushion होई छे, यहनी hammer cushion के वाँ मा आवे छे, आन पाल केपनी निचे पने कुशन वाई छे, जेना सुन के वाँ मा आवे छे, पाल कुशन के वाँ मा आवे छे, आब बन्य कुशन नो काम सुन छे, कि hammer ने कारणे जे excessive impact force परतो होई, तो इप्जोर्ब करवानू, आन पाल ड्रेव आप रका नी जे टेकनिक छे, तेरे modern structures अथवा तो fast construction work मा सक्के वोई त्या सुधी उप्योग मा लेवा मा आवती न थी, राइट? त्यार पची वात करिए double acting hammer, और double acting hammer होई छे, आए तमा फिगर जे चार फिगर देखाई छे, ए double acting cylinder नो working देखाड़े छे, पहला पर ये working जोई लेए, तमा पेली फिगर मा जोसो, तो cylinder नी उपर, डाबी सेट नी पेली फिगर जोसो, तेमा सुन थाशे, सिलिंडर ना बन् अवा थाई छे सुन, जे red portion थाई छे, ये red portion नी अंदर अत्यारे oil के ऊच होँ छे, जे ब्लू portion नी अंदर oil वधा रहे छे, अवा सुन थासे, कि जे hydraulic pump छे अथवा तो pneumatic pump छे, ये oil अथवा तो air और steam ने red portion साइट ट्रांसपर कर से, अने जे blue side नो portion छे, blue side नो वार छे, थ थासे सुन, piston नी एक side pressure वध से, जे रे piston नी busy side pressure मा घटाड होता से, जेने काणे piston ची outward direction मा motion कर से, अथवा तो आनी टमनी अंदर वाद करिये तो DAB side ती चमणी सेट, एक वख़त आ परिस्थिती आखी reverse थे, ये, थेट मिस के piston नी उपर नी बाजुए प्रेसर वधार होई, नी चैनी बाजुए प्रेसर अथवा तो वोल्यम ओछुए, तेयार पची सुन थासे, तेयार पची reverse stock लाख से, रिवर स्टोक लाख से, तो थासे सुन, कि जे साइड पिस्टन नू वोल्यम ओछुए तो, ते साइड अवे oil अथवा तो पंप छे, इप oil अथवा तो steam ने नी चैनी बनने बाजुए, हाइड्रोलिक फ्लूइड अथवा तो नुमेटिक फ्लूइड, तेयार और श्टीम अप्लाई करवा मावती होई चैनी आप बनने वालनी मोमेंट ने कारणी जे पिस्टन जे आगर ने पाचल मोमेंट करतु होई चैनी जो हाँ डबल अक्टिं अच्छू करवा और पाच्षू करवा अना पाच्छू ड्रोप करवा बनने माटे कोन उप्योग था युख था हिछे, ये जेसञ प्रेसर वधार अथो ये ओपोजिट प्रेसर वाधर आप आप अवसे अथवा तो जे साब प्रेसर ओछू हो आथो पिस्टन जे साबवा म चेने काना सुन थासे कि पिस्टन नीचे नी डायरेक्शन मा डाउनवर डायरेक्शन मा motion करसे अने त्यार पची सुन थासे कि पिस्टन ने कारणे हेमरिंग एक्शन जनरेट थासे हाँ आनी अंदर वाद करिये तो हेमर नो वेट केटलो होई छे 1000 kg थी मांडी ने 500 kg नी वच्चे होई छे आना जो stroke नी वाद करिये तो 9 थी मांडी ने 240 ब्लो एक मिनिट नी अंदर लगाड़ी सका छे चनरली डबल एक्टिंग हेमर चे क्या योस्थता होई छे तो के moderate weight ने पाइल होई छे अने एवाँ स्वेल नी अंदर इंसर्ट करवानी होई के जह स्वेल नू जह रजिस्टन्स चे क्या वोई अच्छ होई छे अने हाँ आ एक fast method चे पाइल ने drive करवा माटे ने त्यार पची वाद करिये single acting hammer एक जेट आने तमें figure जो हो छो ए आ single acting hammer अथो तो double acting hammer बन्ने नी होई सा के बन्ने ना mechanism लगबग लगबग सर खावाई हाने actual machine ना exterior मा काई वधार चेंज होतो ना थे पर single acting hammer नी अंदर सुम होई छे के इना single acting hammer the ram is raised by air or steam एटले के जे hammer छे एने steam द्वारा खाली उच्चे क्वामा आवे छे त्यार पची drop करवानू कारी अजये छे ये hammer पोताना self weight ने कारण्या करे छे हावे आ प्रकाना जे hammers चे एना वजन नी वाद करिये तो 1000 kg ती मांडी ने 10000 kg नी वच्चे आ hammers उप्योग मा आथवत अवेलेबल होई छे जेने कारणे heavy pile driving करू वोई तो पन इजी थे ही जातू वोई छे त्यार पच्छी वाद करिये diesel hammer और diesel hammer सुन छे आ diesel engine ना कारिया जिद्धान्तू पर वर्क कर से तो आए तम फिगर मां जूँ होई रिते के जे hammer छे आथवा तो जे piston छे piston नी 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 साइड एक diesel engine नी अरेंजमाइट आशे तो ये नी अंदर diesel ने fluid diesel ङजोरा तो gasoline power तृरी की यूउज करता आशे तो अचे तासे सु कहलता है नी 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 पर्फ मेज पर्फ मेज डीयुHow YOUR छुटीड़ी पड़ेली एनरजी ने कार्णे जे पिस्टन छे फ़री पाचु उपर जासे एतल ये पिस्टन के उधासे राइस थासे अथवा तो हेमर आखयाकू के उधासे उच्चू जासे त्यार पची शूँत छे एक लिमिट चुदी उच्चाहे जासे त्यार पच्छी पाच्छू self weight ने कारणे पाच्छू nिच्चे निशाइड force लगाड़ से that means के आया हेमर्ने rice करवानु करिया के ना द्वारा थाएचे diesel अथ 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 गेसोल अलना blasting ने कारणे जे हेमर रिंग छे अथ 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 हेमर्ने rice करवानु कारिया थत वही चे त्यार पची वाद करी ये वाइबरेटरी पाइल ड्राइवर्स Most commonly used थाई चे वाइबरेटरी एक्षन नो उप्योक करी ने पाइल ने जमिनी अंदर बेसाड़ामा आवती हुई छे फिगल मा जुवँ आउख हड़े चे अथां एक्जिक औरेटर्स चे अ अथां येक्जिस्केश हवे चे आयो हुँ टू छे ये वाइबरेटरी पाइल ड्राइवर्स चे एंदिन दर वाइबरेक्शन जंडरेटरी करूं आवे ट्रॉब शेय मा खाना बे एससेंत्रिक वेत लगाडेला छे अलग उलग horizontal आपके लगाडेला छे आनन्य वेत ऐक बीजानी opposite direction मा rotate कर से opposite direction मा rotate कर से,ucharist is पर वर्टिकल कम्पोनेट चे एक बिजामा एड थासे अना वर्टिकल कम्पोनेट ना एडिंग ना कार्णिया सुम थासे कि साइनोसोडियल मोसन मरसे साइनोसोडियल मोसन धेट मिन्स के उपर और ने नीचे वर्टिकली अपड और अने वर्टिकली डाउनवर्ड अने त्यार पची पाइल ने पकड़ी पन डाकशे अने वर्टिकली पोजिशन मा हेल्ड करीने त्यार पची वाइबरेटरी मोशन थी जमिन नी अंदर बेसारी देशे आप बधी मेथड़स मां सवती फास्टेस मेथड़्चे पायल ड्राइविन नी पड़ानी एक लिमी्ट यसन और रितर जमीन गखा लिए अतो ना खाकरवारी जमीन तो एकाशेस मां तम्हेवाइबर करी यह उप्योग करी शको बाकी ने ड्याशेस ने य性ंदर पायल ड्रा त्यार पची वात करिये water jetting and hammering अब water jetting एतले सु आहे तम्हें फिगर में जो वह रिते पाल ना नीचे ने बाजुए नोज होस्पाइप लगाड़ेला आसे और एमाथी high pressure थे ना high velocity थे water नो jet छे ना flow करवाम आवत्तु आसे कई जगी एपलाई करवाम आवे छे? यहनी नीचे थी high pressurized water नो flow थासे छेने काणे high pressure ने काणे यह जे उपर नी कठन लेयर चे जमिन लूज स्वेल नी उपर नी कठन लेयर आथ वातो रोकी लेयर चे यहनो तोड़ी नाख से और पाल ने नीचे बेस वादे से त्यार पछी hammering action नी मदथी बाकी नी जे पाल नी जे लेंच चे ना जमिन लेयर नी अंदर बेस आड़वाम आवसे त्यार पछी वाद करिये partial eggering method अवाय तमा figure में जोवारी ते egger देखाड़ेलो चे egger machine चे अन उपयो क्या थाई चे तोके vertical hole करवा माटे यह word use करेलो चे partial egger method क्या use थाई चे? inclined pile ने जमिन लेयर बेस आड़वा माटे specially कई pile, inclined pile ने जमिन लेयर बेस आड़वा माटे partial eggering method वापरवा माँ आवसे partial अतले के पेला जे ए यंगले pile ने जमिन लेयर बेस आड़वी चे यह ए यंगले अमूप depth सुधी power egger नी मदत्ती जमिन लेयर बेस आड़वा माँ आवसे तो विध्या थिमित्रो आता pile driving माटे ना equipments हवे वातकरी equipment used for the bitunumous road अतले के डामर ना road बुनावा माटे क्याके equipment वापरवा माँ आवसे ता इता मां figure मां जोवा है एटले घणा प्रकान equipment यूज़ था ता आजे holding equipment छे त्यार पाची compaction equipment छे transporting equipment छे पाण जो specially वात करिये के mixing अने placing that means के जे bitunumous concrete छे थो आतो asphalt concrete छे यहना mixing और यहना placing माटे ने equipment नी वात करिये ते वा बी आवसे पेलू छे batch type hot mix plant याटले के जे asphalt concrete भने आवा माटे यहना mixing माटे वापरवा माँ आवाँ चे त्यार पाची जे asphalt पेवर के जे asphalt छे यहने roll नी surface उपर पाथर वा माटे वापरवा माँ आवाँ चे अवा बनेना आपडे construction अथवा अथवा तो वर्किंग नी वाद करिए तामा पेलू छे batch type hot mix plant अवे आनू कारिया सुँचे अथवा तो कही रीते वर्क करें चे तो एना मुख्या साथ कंपोनेट चे पेलू छे cold feed system जाए डाबी सेट साउत ती पेला आवे चे त्यार पाची cold elevator जे cold filled system थी आगनो स्टेप चे त्यार पाची drum dryer अवे जे cold elevator चे cold field system अणे drum dryer जोडवानू कारिया करे चे त्यार पाची drum dryer माथी hot elevator निकर चे जे asphalt handling system जे निचे नी साइट चे त्यार पाची वेग ओपर चे अवे जे hot elevator चे drum dryer अणे वेग ओपर जोडवानू कारिया करे चे अणे नीचे पग मिल mixer चे जे नू कारिया स्टे बिट्यूमेन अथ आथ आथ आशपाल्ट अने जे एग्रिकेट चे नू mixing नू हावा आँ बद्धा नू डीटेल मा थोड़ो जोई है तमा पेलू चे cold feed system मुख्यकारी यसू छे कि अलग अलग साइजना एग्रिकेट नू प्रोपर मात्रा नकी करी आन यहने ट्रांसपोर्ट करू ये लेके रोड़ना कंस्ट्रक्शन में अलग अलग प्रकाना एग्रिकेट अलग-अलग साइजना एग्रिकेट वपराता होई छे चंडली त्राथी मांदी ने छ बीन होई छे लाके त्राणथी मांदी ने छ नानी साइजना खाना होई छे जेना भेगाकरी ने एक हाखे आखु फीड सेस्टम तेयार करवामा आवती होई छे कषे ना निट्चेनी साइटज गेट समुए छे जर्णू मुख्य कारीया समुए छे कि अलग-अलग साइजना एग्रिकेटना फ्फलो ने मेंटेन करुँ त्यार पचे आवे छे कोल्ड एलिवेटर कोल्ड एलिवेटर समु करें छे ज्या जे अ बीन चे एग्रिकेट बीन चे एमा थी एग्रिकेट ने लए आने येने डुना पेट करे बुका हुब सा माटे, बिकोज एग्रीकेट नूँ टेंपरेचर छे ए नकी करसे जे आपडे mixing नूँ टेंपरेचर छे ए यतला के एग्रीकेट ना टेंपरेचर ना अधर नकी थासे के mixing नूँ टेंपरेचर केतलू आसे आने mixing नी quality के भी आसे सपोज के टेंपरेचर वधारे आसे तो सूँ प्रस्णा आसे कि during the mixing जे असपाल छे जामवा मन से यतले के harden थावा मन से mixing दरमिया पर जो एग्रीकेट नूँ टेंपरेचर ओछू आसे तो एने कारना सूँ तासे कि जे एसपाल छे लिक्विड एसपाल एने ये आखे आखो एग्रीकेट ने कवर करी सक्षे नाई एतला माटे ज़रूरी थे जेएछे कि एग्रीकेट नूँ टेंपरेचर प्रव ओप्टेम हो जे आने बिजु जे एग्रीकेट छे एने अंदर भेजनू प्रमान सक्क्यों वई त्यां सुदी ओच्वों हो जे त्यार पची जे होट एलिवेटर होट एलिवेटर शूँ करे छे कि जे ड्रम डायर माथी जे होट एग्रीकेट निकडा छे एनने क्या सुदी पोचाड छे तो के होट बीन सुदी पोचाड वानू कारिया कर छे होट बीन नू मुख्या कारिया शूँ जे होट यह लिक्विड फम मागा नवट कर से त्यार पची अलग अलग प्रकार्ण ना बॉंडिंग मट्रियर्स इब बंडेनू मिक्सिंग करी आने एने प्लम मिक्सर शुदी पोचड़ानु कारियो करे छे त्यार पची चे वेग होपर वेग होपर सुँ करे छे एक ओटोमेटिक होपर होई चे मिक्यानिकली ओटोमेटिक होपर होई चे हवी होट बीननी नीचे आशे होट बीन माँ थी एग्रिकेट छे जे वोट एग्रिकेटी वेग होपर माँ जाशे हवे एक लिमिट थी वधार अथो तो एक वजन सुधी जे एग्रिकेट ची वेग ओपर मा पोच छे त्यार पची ओपर ओटोमेटिक निचे पड़ी जासे अने जे बद्धा एग्रिकेट चे एने एनी निचे निचे ने जे प्लग मिक्सर चे एनी अंदर ट्रांसपर करते चे अब पगमील मिक्सर नो मुख्य कारिया शून छे के एस्पाल्ट हैंडलिंग सिस्टम मा थे आवतो एस्पाल्ट और अधर बुंडिंग मेंटिल्यल्स आने वेग मिक्सर मा थे आवतो एग्रिकेट बनेने मिक्सिंग करवानों कारिया करे चे नोर्मली जे रेंज छे 1.5 तन थी मांडी ने 5 तन नी वच्चे नी वई छे और एक बेच नी अंदर ओच्छा मा ओच्छा 5 तन जेटलू जे अस्फाल्ड मिक्स छे ए तयार करता होई छे आप्रकार नी जे मिक्सिंग वई छे अतो आप्रकार ना जे प्लांट छे ओच्छा मा ओच्छा 300 तन सुधी नू मिक्सर छे ए पर अवर जंडेट करी सकता होई छे बिजू कि जो मिक्स ना टेंपरेचर नी वाद करी तो 225 मांडी ने 350 डिग्री फेरनेट सुधी नू आनू टेंपरेचर वई छे पर क्यार है कि जेरे प्लग मिल माथी निकड़े त्यार है त्यार पची चे एसफाल्ट प्यावर अवा यह ता मैं फिगर मा जो होग रहते है एक फ्रंट लोडिंग टाइप में मसीन चा अथा ट्रेक्टर चा यह नहीं अंदर सुधासे कि जे मिक्सिंग प्लांट माथी जे एसफाल्ट आवसे यह ता मैं आगनी साइड जे बकेट अधिवी रचना देखाया चे एन यह उंद एन्दर ट्रेक्टर नी मदति डायरक डंप कर दिया वामा आऊसे। कि यार पच्छी संग तेखक न गड़ह अजर चैन फो साथ के व दिविफनर के अग exist अधिकनेस मेंटेन करवी अने इनिसियल फिनिसिंग आतु राइट तो विद्यार्थिमीत्रो आजना वीडियो लेक्चर नी अंदर आपने पायल ड्राइविंग एक्विपमेंट अने अने बिट्यू नमस रोड बनावा माटेन अलग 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 एक्विपमेंट जोईया और कंस्ट्रक्शन जोईयो यानी खासियतो जोई त्यार पच्छी कई जगे एपलिकेबल जा अब दीबाबत उपर चर्चा केरी सो थेंक्यो स्टूडन्स